Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं ताबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपनी सितंबर से अक्टूबर की स्ट्रैटेजी बनाने वाले हैं, क्योंकि अगस्त ऑलमोस्ट निकल गया है गाइस। इसमें हम सितंबर से अक्टूबर की स्ट्रेटेजी बनाएंगे कि हमें accounts को किस तरीके से कंप्लीट करना है, क्योंकि टाइम टेबल तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स बनाते हैं और उसे तीन या चार दिन फॉलो भी करते हैं और उसके बाद वो कहीं खो सा जाता है। ऐसा क्यों होता है गाइस हम लोगों के साथ कि जो आप हम टाइम टेबल खुद से बनाते हैं, सोच समझ के बड़े ध्यान से बनाते हैं, लेकिन उसे फॉलो नहीं कर पाते। उसके पीछे का ना गाइस जो बेसिक रीज़न है वो ये है कि हमने उसके साथ टारगेट अपने फिक्स ही नहीं करे होते, क्योंकि अगर टारगेट फिक्स करते तो हमें चिंता होती है उन टारगेट्स को कंप्लीट करने की। हम ये तो बना लेते हैं कि हमें इतना घंटा ये सब्जेक्ट पढ़ना है, हमें दो घंटे accounts पढ़नी है, हमें एक घंटे ये पढ़ना है वो पढ़ना है, ये तो हम डिसाइड कर लेते हैं, बट दो घंटे में करना क्या है या हमने एक हफ्ते में अपने कितने चैप्टर्स करने हैं हम वो नहीं डिसाइड करते, और जिसकी वजह से अगर हमारा कुछ छूट भी रहा होता है तो हमें पता ही नहीं होता कि हमने क्या नहीं करा, क्योंकि हमने कुछ डिसाइड ही नहीं करा था कि हमें करना क्या है। सो गाइस सबसे पहले हमें स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए कि हमें अपने सब्जेक्ट को किस तरीके से कंप्लीट करना है। अक्सर accounts का पेपर भी इसी वजह से छूट जाता है क्योंकि हम लोग सिर्फ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं बट टाइम नहीं मैनेज करते। तो accounts में गाइस टाइम मैनेज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, स्ट्रेटेजी बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि भाई कितने दिन में हमें अपनी ये बुक कंप्लीट करनी है। अब आपके सामने ऑलरेडी सितंबर और अक्टूबर का महीना नज़र आ रहा है, नवंबर से दिसंबर के बीच में आपके एग्जाम्स होने हैं, राइट। तो सितंबर अक्टूबर में गाइस आप किस तरीके से ये तीनों बुक्स में जो आपका फर्स्ट टर्म का सिलेबस है वो आप कंप्लीट कर सकते हो। तो गाइस आपको पता है कि आपकी तीन बुक है जिसमें से हम एक को पार्टनरशिप, दूसरे को कंपनी और तीसरे को एनालिसिस कहते हैं। पार्टनरशिप में आपके टोटल चार चैप्टर आ रहे हैं, fundamental, goodwill, change in PSR, admission. इसमें आपका शेयर्स आ रहा है, इसमें आपका financial statement chapter one and two analysis का एंड रेशियोज आ रहा है प्रैक्टिकल, राइट। अब आपको कितना टाइम देना चाहिए गाइस कि ये कंप्लीट हो जाए। सबसे पहले तो एक दिन की बात करूंगी, एक दिन में आपको कितनी देर accounts पढ़नी चाहिए। तो गाइस अगर हम एक दिन की बात करें तो मिनिमम डेढ़ घंटा हमें अपनी accounts को डेढ़ घंटा तो देना चाहिए। अगर आप अभी तक नहीं दे रहे, क्योंकि मेरे भी काफ़ी स्टूडेंट हैं जो बहुत लीनियंसी से पढ़ रहे हैं, आधा घंटा पढ़ लिया या सिर्फ जो ट्यूशन में पढ़ा है सिर्फ उतना ही पढ़ते हैं। तो गाइज अगर इतना ही आपका भी हाल है तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, accounts में फिर आप एक्सपर्ट नहीं बन पाओगे, और अगर आपको एक्सपर्ट बनना है तो समय देना पड़ेगा। जितने एफर्ट्स एक टीचर देती है उतने उससे कई ज़्यादा accounts में एक स्टूडेंट को देने होते हैं, क्योंकि टीचर एक लिमिटेड टाइम देती है बट एक स्टूडेंट के पास पूरा दिन होता है उसकी प्रैक्टिस के लिए, राइट। तो आप अगर अभी तक accounts को समय नहीं दे रहे गाइस तो देना पड़ेगा, क्योंकि ये वो चीज़ नहीं है कि जितनी कराई उतनी आ गई, इसमें कुछ भी आ जाता है, कोई भी लैंग्वेज क्वेश्चन की चेंज कर देते हैं, आपका क्वेश्चन पूरा ही बदल जाता है, ट्रीटमेंट बदल जाता है। तो उसके लिए आपको प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, समय अपना देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मिनिमम डेढ़ से दो घंटे एक दिन के ज़रूर देने हैं आपको, ठीक है। अगर आप नहीं दे रहे तो यानी कि आप गलती कर रहे हो। अब तैयार हो जाओ, अभी भी समय है, सितंबर है, अक्टूबर है, अब से आप तैयारी स्टार्ट कर सकते हो। अब गाइस बात करते हैं बुक वाइज, हमें एक बुक कितने टाइम में कंप्लीट करनी चाहिए, क्योंकि इसके गाइस चार चैप्टर हैं और मिनिमम समय हम, मैं यहाँ पर दो घंटा मान के चल रही हूँ कि दो घंटा आप एक दिन में दोगे ही दोगे, मिनिमम, नॉट मैक्सिमम, मिनिमम। तो आप ये बुक ऑलमोस्ट ट्वेंटी डेज में कंप्लीट कर सकते हो। अगर आप पार्ट फंडामेंटल चैप्टर की बात करो तो ये एक हफ्ते से ज़्यादा का चैप्टर नहीं है। गुडविल दो दिन का चैप्टर है, चेंज इन पीएसआर तीन दिन का है, एडमिशन पाँच दिन का है। कितने हो गए? पाँच तीन आठ, नौ दस सात सत्रह, फिर भी आपके तीन दिन बच रहे हैं। तो आप ये अगर दो घंटा पढ़ते हो तब का मैं बता रही हूँ, अगर दिन में सिर्फ दस या पंद्रह मिनट पढ़ते हो तो नहीं होगा, तो भी सिर्फ सत्रह दिन बन रहे हैं, मतलब इससे ज़्यादा बीस दिन आपको मिल रहे हैं जिसमें आप प्रैक्टिस अच्छी तरीके से कर सकते हो। और शेयर्स चैप्टर गाइस आपको पंद्रह दिन में आप आराम से कर सकते हो अगर आप दिन में समय देते हो उसे, तो पंद्रह दिन के अंदर आपका शेयर्स आराम से कंप्लीट हो सकता है। एनालिसिस बुक की बात करूँ गाइस, ये दो चैप्टर तो मतलब बिल्कुल ही बच्चों वाले हैं, दो दिन के अंदर कंप्लीट हो जाते हैं। मेन है रेशोस, जिसमें हमें प्रैक्टिस चाहिए होती है, पीछे के जितने बुक के बैक क्वेश्चंस होते हैं सारे करने होते हैं, एग्जाम्पल सारे करने होते हैं। तो मैं इसको भी मानूंगी कि तेरह चौदह दिन, तो टोटल पंद्रह दिन इसको और इसको मिला के पंद्रह दिन। और अगर मैं सबको मिलाऊं thirty plus twenty, fifty days में आप अपनी बुक्स कंप्लीट कर सकते हो, वो भी अच्छी तरह की प्रैक्टिस के साथ, मतलब अच्छी तरीके से। लेकिन अगेन रूल सिर्फ एक है कि आपको टारगेट फिक्स करना होगा कि मैं अब बीस दिन में ये वाली बुक उठा रहा हूँ तो मुझे ये कंप्लीट करना ही करना है। It's totally depend on you कि आप कोई भी बुक स्टार्ट करो। काफ़ी स्टूडेंट ये पूछते हैं कि मैम कौन से पहले स्टार्ट करें, कोई भी करो भाई, लेकिन उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। तो चाहे आप ये उठाओ ये उठाओ, डे डेज फिक्स कर दो कि मुझे एक हफ्ते में कंप्लीट करना है ये चैप्टर या दो हफ्ते में करना है, ये आपके ऊपर है गाइस। और आपको टारगेट लेके चलना पड़ेगा, तभी वो टाइम टेबल फॉलो होगा, अदरवाइज वो टाइम टेबल किसी बुक के पेज में दबा रह जाता है और जब साल पूरा निकल जाता है तब हमें नज़र आता है, अक्सर ऐसा होता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखकर आपको class 12 की तैयारी करनी है गाइस। एमसीक्यूज़ आने हैं, प्रैक्टिस चाहिए, टाइम मैनेजमेंट चाहिए, तो इसको फॉलो करो। बाकी एमसीक्यूज़ पर भी वीडियोस आएंगी और आप अपने डाउट इंस्टाग्राम और youtube पर पूछ सकते हो। और भी अगर गाइस आपको कुछ भी पूछना है कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हो। Thank you.